रीवा में हुए लड़की के साथ मारपिट के मामले में मुख्यारूपी की उत्तरपदेश की मिर्जापुर में हुई गरफतारी देर रात लगबग एक बज़े हुआ मुख्यारूपी गरफतार पूरे मामले की पोस्ताज में जुटी पुलिस कल से लड़की के साथ मारपिट का वीडियो सोशल मीडिया में जम कर हो रहा था वाइरल मारपिट करने वाले प्रेमी प्रेमी का बताए जा रहे यूवाक वायूती मामली को लेकर पुलिस दिखषक नवनीद भसिन ने बताया कि वीडियो वाइरल होने के बाद मुख्या रूपी के सहयोगी को तुरंथी गरफतार कर लिया गया था लेकिन मुख्या रूपी की तलाश लगातार पुलिस कर रही थी साइबर सेल की मदद से रूपी का उत्तर प्रदेश की मिरजापूर में होना पुष्टी हुआ जिसके काम किया है पुरे टिम को हम पुरुस्कत भी करेंगे और जो भी आगे पूछता चोगी कल जो भी डेवलप्मेंट होगा और घटना की जनकरी मिलेगी नई घटना प्रकाश में आएंगी उसको भी हम कल आपको प्रेस्टोर की मादम से शेयर करेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया कि लगातार प्रते घटना पर हमारे सभी वरेश अधिकारी पहुंचे थे और उन्होंने ना सिर्फ जो कैमरे पुलिस के हैं अपितु पैदल ब्रह्मन करके महले और कॉलोनी में जो कैमरे लगे थे उनसे भी सहयोग लिया और परसों की घटना अगे पर शाथ जब हमको सुचना मिली तो भाँ जो हम लोगोंने फोटेज क्लेट किये तो एक मुख़विर की सुचना पर एक विक्ति का नाम उसमें आया उसको ट्रेस करने करम में जब हम लोगोंने अपना हमर किया तो उससे पुरी लिंक हमको मिलती गई और पूरा गिर अभी रवाना है उसका कल ता उसका वेट करते हैं यूगि अभी उसका नाम उपन करना ठीक नहीं रहेगा नहीं माल उसको बेचते थे साथ ही नहीं है इनका मैं उसके बार में कल ही बताना हुचे समझता हूँ मागगंज का घटना करम जो आपने देखा उसके पशाथ दोनों आरुपी पुलिस की गिरफ्त में है और उसमें अभी हमारे साथ की टीम ने जाके वाँ पर रिक्षन करने के पशाथ जो पाया उसके अंसार लोगों ने वाँ पर जो भी उनके जोरा वैद कब जेते उस पर भी कारवाई प्रणम कर दी गई है जिसके वोटो वगर आपके पास पहुंच जाऊंगे आगे जो भी कारवाई और हम लोग करेंगे वो भी आप लोगों से हम लोग शेयर करेंगे अभी प्रतम द्रश्टया अपराद पंजीबत करने में विलंब और महिला अपराद में संब्दें सिर्था ना परतने करम में उनको विलंबित करके लाइन टेज किया गया है एडिस्टन स्पी मॉग गंज को जांच दिया वा चुके थी संजय गांदी भी उनके साथ रात को हमारे फैर की सीएसपी और विश्या थाना प्रभारी दोनों साथ में रही और उनके साथ में पुरा उनके साथ रहके जो भी उनका चेक अप था टीटमेंट था वो कराया गया सुबह भी हम लोग उनका अपडेट लिए अपने विले आता मैंने विलिया और अभी उनको कोई संज्चा नहीं है और जब भी को ऐसफी और आगे समस्चा होगा तो अम लोग उसके लिए शेयर इसली लाये हैं कि मयुगन छेत्र में अगावप्ता संदन नहूं इसली ही यहां पडर कोई समस्चा होगी तो हम वो उसको जल्दी स्रेखल कर लेंगे, अभी पुस्वास्त हैं, कोई समस्थान को नहीं है। रिवा जिले में विगत लगबग चार-पांच माह में हो रही चेनिस नेचिंग की घटनाओं का आज हमारी टीम ने पूरे उस ग्रहों को पकड़ने में सफलता हांसिल की हैं। इस घटनाओं को लेके हमारे अडिशन स्पी और सी स्पी लगातार पृतेक घटना अस्थाल पर गए थे। पृतेक उन्होंने पृटेज कलेट किये और लगातार उनका हमर्क रहा इसके चलते सफलता इस पूरे टीम को मिली है। इसमें 15 चेरे स्नेचेंगी घटनाएं इनके द्वारा अभी तक कबूली जा चुकी हैं और अभी हमारी पूस्टाच इंते जारी है। इन 15 घटनाओं में 8 घटनाएं समान थाने की हैं, 5 विश्वत जाले थाने की, एक सिविल लाइन और एक अमईया थाने गटना है। अभी इन लोगों से और पूश्टाच की जाएगी, बाकी चितने हमारे ठाने हैं, उनकी घटनाओं को भी हम लोग चार्ट बना रहे हैं, उनकी पेंडेंसी को भी ले रहे हैं, उसमें इनकी भूमिका क्या थी, अभी तक की पूश्टाच में 6 लोगों का ग्रुप सामने आया है, जो हमेशा 2 या 3 की संख्या में आते थे, हर बार अलग लोग आते थे, और वो 2-3 लोग यहां आकर घटना करते हुए, उसके पश्टाच सतना वापिस चला जाते थे, यह सभी 6 लोग सतना जिले के निवासी हैं, और सतना जिले में इनका जिन ठानों में निवास स्थान रहा है, वहाँ पर भी हम लोग संपर्क में हैं, और वहाँ भी अपरादिक recording, इनका अग्याद किया जा रहा है, इसके हनों के हम इसके थे, इनके पोटो, शेयर कर रहे हैं, इसके वहाँ की इनकी आशंका है, जिन घटनाउ में लिप्त होने की, तो वहाँ की घटनाएं भी रेस उतके